रोहित शर्मा और MS Dhoni की कप्तानी का सबसे बड़ा फर्क महेला जयवर्धने ने बताया। रोहित शर्मा बेहतरीन कप्तान हैं और उन्होंने साबित भी किया है। भारतीय टीम की कमान उन्होंने जब भी संभाली है अच्छा प्रदर्शन किया है और जब बात ipl की है तो उन्होंने अपनी टीम मुंबई इंडियंस को चार बार खिताब दिलाया है। हालांकि कई बार Virat कोहली, रोहित शर्मा और MS Dhoni की कप्तानी की तुलना हो चुकी है। एक बार फिर से श्रीलंका cricket टीम के पूर्व कप्तान महेला जयवर्धने ने बताया है कि एक लीडर के तौर पर hitman कैसे अलग हैं। ipl की बात करें तो इस लीग में सबसे सफल कप्तान हैं, जबकि तीन खिताबी जीत के साथ Dhoni दूसरे नंबर पर हैं। ipl में ये दोनों सबसे सफल कप्तान हैं, लेकिन इन दोनों की कप्तानी का तरीका बिल्कुल अलग है। इस तरह MS Dhoni जहां तैयारी और खेल के पहले की रणनीति के मुकाबले अपने सहज ज्ञान पर ज्यादा भरोसा करते हैं, तो वही जयवर्धन के मुताबिक रोहित शर्मा का स्टाइल बिल्कुल ही अलग है। जयवर्धन ने कहा है कि वो भी एक सहज लीडर हैं, लेकिन वो बहुत सारी जानकारियां इकट्ठा करते हैं और यही उनकी सबसे बड़ी ताकत है। महेला ने सोनी टेन पिट स्टॉप पर यह बात कही है। Dhoni के साथ काफी क्रिकेटर्स ने कई साल तक काम किया है और उनमें से कईयों ने बताया है कि वो टीम मीटिंग में ज्यादा विश्वास नहीं करते हैं और अपने सारे फैसले मैदान पर ही लेते हैं। वहीं महेला ने मुताबिक रोहित शर्मा खिलाड़ियों के साथ बातचीत करके ज्यादा से ज्यादा जानकारियां मैच से पहले हासिल करने की कोशिश करते हैं। जयवर्धन ने उस वक्त मुंबई इंडियंस के कोच हैं और उन्होंने कहा है कि रोहित शर्मा के पास जिज्ञासु दिमाग है जो उन्हें क्रिकेटर का बेहतर स्टूडेंट बनाता है। जो मेरे पास आते हैं और सवाल पूछते हैं कि रोहित मैदान पर जो फैसले लेते हैं वो जानकारियां के आधार पर भी होता है। एक तरफ जहां Dhoni अपने आप पर विश्वास करते हैं तो वहीं रोहित शर्मा मैच से पहले तैयारियों पर भरोसा करते हैं। तो ipl में आपका फेवरेट कप्तान कौन सा है, हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।